हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज हम आपके लिए एक और वीडियो लेके आए हैं जिसके अंदर हम endocrine system पढ़ने वाले हैं। तो endocrine system पहले सबसे पहले क्या होता है उसकी बात करते हैं। तो जो endocrine system का मेन काम होता है वो होता है मेंटेन होम्योस्टेसिस ऑफ बॉडी, यानी जो आपकी बॉडी का इंटरनल एनवायरनमेंट है उसको मेंटेन रखता है। और इसके साथ में जो endocrine system है इसके साथ में सिमिलर ही वर्क करता है आपका नर्वस सिस्टम। तो नर्वस सिस्टम और endocrine system दोनों मिलकर काम करते हैं और आपकी बॉडी का जो होम्योस्टेसिस है वो मेंटेन करके रखते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें नर्वस सिस्टम कैसे काम करता है, तो सबसे पहले मैं बता दूं, ये आपकी नर्वस सेल है, ये आपकी क्या है, नर्वस सेल है। तो इससे क्या होता है, न्यूरोट्रांसमीटर जनरेट होता है। इससे न्यूरोट्रांसमीटर जनरेट होते हैं और आपकी टारगेट सेल के पास में पहुंचते हैं। टारगेट सेल के पास में इसका रिसेप्टर होता है, टारगेट सेल के पास में इसका रिसेप्टर, तो वो रिसेप्टर से जुड़ेगा और ये आपकी बोल सकते हैं टारगेट सेल है। टारगेट सेल से रिसेप्टर जुड़ेगा और अपना रिस्पॉन्स जनरेट होगा, अपना रिस्पॉन्स जनरेट होगा। तो ये जो रिस्पॉन्स जनरेट होगा वो आपका short term and quick response होगा। शॉर्ट टर्म रहेगा लेकिन क्विक रिस्पॉन्स रहेगा। Short term and quick response देखने को मिलता है। ये हमें नर्वस सिस्टम में देखने को मिलता है। वहीं हम endocrine system की बात करते हैं तो ये आपकी एंडोक्राइन सेल हो गई, इस सेल से आपका हार्मोन निकला और ये हार्मोन आपका ब्लड के थ्रू, ये आपका ब्लड है, इसके थ्रू आपकी जो ये यहाँ पे हार्मोन जो ब्लड के थ्रू सर्कुलेशन से, सिस्टमिक सर्कुलेशन से आपकी जो टारगेट सेल होती है उसके पास में इसका स्पेसिफिक रिसेप्टर होता है, उस रिसेप्टर से ये बाइंड होता है और बाइंड होने के बाद में अपना फंक्शन करवाती है। तो इससे जो रिस्पॉन्स जनरेट होता है, रिस्पॉन्स की बात करते हैं, इससे जो रिस्पॉन्स जनरेट होता है वो कैसा होगा, तो वो आपका long, long term and slow response होगा, लॉन्ग टर्म और स्लो रिस्पॉन्स होगा। ये दोस्तों, ये जो दोनों में डिफरेंस है, जो नर्वस सिस्टम और endocrine system का, वो यही जो अपना डिफरेंस है। जैसा कि आपको बता दी, जो नर्वस सिस्टम है उसके अंदर आपका शॉर्ट टर्म और क्विक रिस्पॉन्स होता है। वहीं अगर endocrine system की बात करें तो आपका लॉन्ग टर्म और स्लो रिस्पॉन्स हमें यहाँ देखने को मिलता है। तो इस तरह से ये दोनों सिस्टम आपकी बॉडी का होम्योस्टेसिस मेंटेन करके रखते हैं। अब हम कंटिन्यू करते हैं आगे क्या क्या endocrine system में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा, तो चलिए चलते हैं। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं endocrine system किससे मिलके बना होता है। सबसे पहले हम बात करते हैं ग्लैंड्स की। तो ग्लैंड्स क्या है? ग्लैंड्स एक स्पेशलाइज सेल है या फिर टिश्यू है जो क्या करती है, हार्मोन सिक्रेट करती है। जो क्या करती है आपका हार्मोन सिक्रेशन करती है। अगर हम बात करें कि कितनी तरह की एंडोक्राइन ग्लैंड होती है, तो अपने पास में दो तरह की एंडोक्राइन ग्लैंड होती है, पहली एक्सोक्राइन और दूसरी एंडोक्राइन। जो एक्सोक्राइन ग्लैंड होती है वो डक्ट से अपना हार्मोन है, मान लीजिए ये आपकी एक्सोक्राइन ग्लैंड है, ये अपना हार्मोन किसी डक्ट के थ्रू टारगेट सेल के पास में पहुंचाती है। वहीं अगर हम बात करते हैं जो एंडोक्राइन ग्लैंड होती है वो क्या करती है, ये मान लीजिए एंडोक्राइन ग्लैंड है, ये क्या करेगी, अपना हार्मोन है जो ब्लड में छोड़ेगी और ब्लड से फिर ब्लड सर्कुलेट होते हुए टारगेट सेल के पास में जाएगा और वहाँ से अपना फंक्शन करवाएगा। यानी दोनों में डिफरेंस की बात करें तो एक्सोक्राइन ग्लैंड वो होती है जो डक्ट वाली ग्लैंड होती है और डायरेक्ट टारगेट सेल के पास में अपना हार्मोन रिलीज कर देती है। वहीं एंडोक्राइन ग्लैंड वो होती हैं जिनमें डक्ट तो नहीं होती लेकिन वह अपना हार्मोन ब्लड में छोड़ देती है और टारगेट सेल के पास में ब्लड से पहुंच जाता है। तो इस तरह से दो एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन दो तरह की ग्लैंड हो गई, दोनों में डिफरेंस आपको पता चल गया। अब हम बात करते हैं हार्मोन। हार्मोन क्या होता है? हार्मोन एक केमिकल सब्सटेंस है जो क्या करता है, आपकी बॉडी फंक्शनिंग को अफेक्ट करता है, यानी आपके कोई भी बॉडी पार्ट से फंक्शन करवा सकता है, ऐसा हार्मोन है। ठीक है, ये हार्मोन केमिकल सबस्टेंस है। उसके बाद में हम आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं तो टाइप्स ऑफ हार्मोन। हार्मोन के कितने टाइप होते हैं, तो हम सोल्यूबिलिटी के अकॉर्डिंग देखते हैं। अगर सोल्यूबिलिटी के अकॉर्डिंग देखें तो हार्मोन आपका लिपिड सोल्यूबल होता है, वाटर सोल्यूबल होता है। देखिए वाटर सोल्यूबल, लिपिड सोल्यूबल में आपके आ जाएंगे T three, T four and steroid hormone. वहीं अगर वाटर सोल्यूबल की बात करें तो इंसुलिन, ग्लूकागोन, ऑक्सीटोसिन और प्रोलैक्टिन, पीटीएच, ये सारे आपके वाटर सोल्यूबल हार्मोन आ जाएंगे। वहीं अगर हम दूसरा टाइप्स देखते हैं अकॉर्डिंग टू स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग हम अगर हार्मोन के टाइप पढ़ें तो हम तीन तरह से पढ़ते हैं, स्टीरॉयड, टायरोसिन एंड प्रोटीन। तो स्टीरॉयड हार्मोन आपकी मिनरलोकॉर्टिकॉइड, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड, एंड्रोजन, ये सारे हार्मोन आपके स्टीरॉयड हार्मोन है। वहीं अगर टायरोसिन हार्मोन की बात करें तो T three, T four, dopamine, adrenaline, noradrenaline, ये सारे आपके टायरोसिन हार्मोन है। वहीं प्रोटीन हार्मोन की बात करें तो insulin, glucagon, PTH, oxytocin, prolactin, ये आपकी प्रोटीन नेचर के हार्मोन होते हैं। आगे हम बात करते हैं रिसेप्टर क्या होता है दोस्तों। जैसा कि मैंने बताया कि आपकी सेल होती है, उस सेल के पास में एक स्पेसिफिक रिसेप्टर होता है, एक स्पेसिफिक रिसेप्टर होता है जो कि स्पेसिफिक हार्मोन के लिए होता है, जो कि स्पेसिफिक हार्मोन के लिए होता है। तो ऐसे हम बोल सकते हैं, सीधी लैंग्वेज में बोल सकते हैं कि ये एक प्रोटीन सबस्टेंस है। क्या रिसेप्टर एक प्रोटीन सबस्टेंस है जहां पर आपका हार्मोन होता है वो बाइंड होता है, लेकिन ये स्पेसिफिक हार्मोन, स्पेसिफिक सेल के ऊपर स्पेसिफिक हार्मोन ही बाइंड होगा, ऐसा नहीं कि कोई भी हार्मोन आके यहाँ पे जुड़ जाए। तो स्पेसिफिक सेल के ऊपर स्पेसिफिक हार्मोन का रिसेप्टर पाया जाता है जिससे वो हार्मोन आके जुड़ता है। तो हम पढ़ें तो पढ़ सकते हैं, protein substance present on different part of cell for the different specific hormone. ठीक है, यही है हमने जो समझा। उसके बाद में हम बात करते हैं लोकेशन ऑफ रिसेप्टर। रिसेप्टर कहाँ कहाँ हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कि रिसेप्टर ऑन सेल मेम्ब्रेन, यानी आपकी जो सेल मेम्ब्रेन है, ये वाली सेल मेम्ब्रेन है, इसके ऊपर भी आपका रिसेप्टर हो सकता है। या फिर इसके अलावा इन साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म में कहीं और भी हो सकता है आपका रिसेप्टर, और, और कहाँ हो सकता है, तो तीसरा है आपका न्यूक्लियस के ऊपर, तो न्यूक्लियस है इसके ऊपर भी आपका इसका रिसेप्टर हो सकता है। तो ये अलग-अलग जगह पे अलग-अलग हार्मोन के रिसेप्टर होते हैं। तो सेल मेम्ब्रेन में कौन से रिसेप्टर होते हैं, वाटर सोल्यूबल हार्मोन जितने भी होते हैं सबके सेल मेम्ब्रेन पे आपको रिसेप्टर मिलेंगे। वहीं अगर साइटोप्लाज्म में बात करें तो स्टेरॉइड हार्मोन जितने भी होते हैं उनका साइटोप्लाज्म में आपको रिसेप्टर मिलेगा। वहीं अगर हम न्यूक्लियस की बात करें तो जो टी थ्री टी फोर आपके थायराइड हार्मोन होते हैं, थायर-, उस थायराइड हार्मोन का जो आपका रिसेप्टर है वो आपको न्यूक्लियस पे मिलने वाला है। ये था छोटा सा डायग्राम में समझना चाहो तो समझ सकते हो। ये आपकी सेल है, ये सेल है, ये सेल है। तो ये आपका एक मिलता है सेल मेम्ब्रेन पे, सेल मेम्ब्रेन पे मिलते हैं, किस किस के मिलते हैं हम बात करें तो वाटर सोल्यूबल जितने भी हार्मोन होते हैं, वाटर सोल्यूबल जितने भी हार्मोन होते हैं उनका सबका रिसेप्टर आपको सेल मेम्ब्रेन पे मिलेगा। वहीं अगर साइटोप्लाज्म की बात करें तो जितने भी स्टीरॉयड हार्मोन होते हैं उनका सबका स्टेरॉयड हार्मोन का सबका आपको साइटोप्लाज्म में मिलेगा। वहीं न्यूक्लियस की बात करें तो जो T three T four hormone है तो हैं होते हैं उनका आपको रिसेप्टर आपको न्यूक्लियस पे मिलने वाला है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है हमारी एंडोक्राइन ग्लैंड। तो एंडोक्राइन ग्लैंड कितनी प्रकार की होती हैं बात करते हैं। तो टाइप्स की अगर बात करें एंडोक्राइन ग्लैंड की तो आपकी दो तरह की होती है, एक तो प्योरली एंडोक्राइन ग्लैंड और दूसरी mixed endocrine gland. Purely endocrine gland से क्या समझते हैं, जो ग्लैंड सिर्फ हार्मोन का सिक्रेशन करती हैं, ऐसी ग्लैंड जो सिर्फ हार्मोन देती हैं हमें, जो सिर्फ हार्मोन का सिक्रेशन करती है और अनदर कोई काम नहीं होता है, ऐसी हार्मोन आपकी, ऐसी जो ग्लैंड है उनको आप बोलोगे pure endocrine gland, pure endocrine gland. वहीं दूसरी तरफ की ऐसी ग्लैंड्स या ऑर्गन्स होते हैं जिनको, जिनका काम एंडोक्राइन ऑर्गन भी जैसे आपका हार्मोन रिलीज करना होता है, उसके अलावा अनदर काम भी होते हैं। जैसे हम बात कर लेते हैं आपकी हाइपोथैलेमस लीवर की बात कर लेते हैं। ये मान लो आपका लीवर है, तो लीवर का क्या काम होता है आपको, <clears throat> लीवर का काम आपका जो हार्मोन को रिलीज करना भी होता है, इसके अलावा और भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। वहीं अगर पेनक्रियाज की बात कर लेते हैं हम, वहीं अगर हम पेनक्रियाज की बात कर लेते हैं तो पेनक्रियाज का क्या काम होता है आपको पता है। पेनक्रियाज के पास में इधर जो, अ, टेल्स पास होता, टेल पार्ट होता है उसमें क्लस्टर ऑफ सेल पाई जाती हैं, क्लस्टर ऑफ सेल पाई जाती हैं। क्लस्टर ऑफ सेल के पास में क्या होता है आपका, उसको आप क्या बोलोगे, आइसलेट्स, आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस। इस क्लस्टर ऑफ सेल का मतलब है यहाँ पर अलग-अलग भिन्न भिन्न प्रकार की सेलों का यहाँ पर गुच्छा पाया जाता है। इसमें सब तरह की सेल्स पाई जाती हैं जिनमें हमने सबको अलग-अलग नाम दे दिया।
कुछ को हमने अल्फा सेल दे दिया, कुछ को हमने बीटा सेल दे दिया, इसलिए हमने सबको अलग अलग नाम दे दिया। लेकिन इनको बोलते हैं क्लस्टर ऑफ सेल बोलते हैं, क्लस्टर ऑफ सेल यानी आइसोलेट ऑफ लैंगरहैंस भी बोल सकते हैं। तो ये जो सेल में अलग अलग तरह की सेल होती है, सबका अलग अलग काम होता है। जैसे अल्फा सेल होती है जो ग्लूकागोन का सिक्रेशन करना होता है, अल्फा सेल का काम होता है ग्लूकागोन का सिक्रेशन करना। वहीं बीटा सेल से आपकी इंसुलिन निकलती है। और वहीं अगर डेल्टा सेल की बात करें तो आपका सोमेटोस्टेटिन, सोमेटोस्टेटिन इस तरह से हार्मोन निकलता है। तो ये इसके अलावा हम पेनक्रियाज की बात करें तो आपका जो पेनक्रियाटिक जूस है वो भी बनाने का इसी का काम होता है, पेनक्रियाटिक जूस। तो इस ऐसे आप समझ सकते हैं कि ये आपका एंडोक्राइन काम भी कर रहा है और साथ में एक्सोक्राइन काम भी कर रहा है, अनोदर काम भी कर रहा है। तो ऐसे ऑर्गन को आप बोलोगे मिक्स्ड ऑर्गन। प्योर एंडोक्राइन वह ऑर्गन होते हैं वो जो हार्मोन, सिर्फ हार्मोन सिक्रेशन का काम करते हैं। तो इसमें क्लियर है, प्योर, प्योर एंडोक्राइन ग्लैंड के अंदर आपकी आ जाती है पिट्यूटरी, थायराइड, पीटीएस, एड्रिनल और पीनियल। इन ग्लैंड का काम सिर्फ हार्मोन रिलीज करना होता है। वहीं अगर हम बात करते हैं मिक्स्ड एंडोक्राइन ग्लैंड, यानी ये आपका अनदर काम भी करते हैं, जैसे आपकी हाइपोथैलेमस है, पेनक्रियाज है, लीवर है, किडनी है, टेस्टिस है, ओवरीज है, प्लेसेंटा है, थाइमस है, स्टोमक है, ड्यूडिनम है। इस तरह से सबका अनदर काम भी होता है और हार्मोन भी इनसे रिलीज होता है। वहीं अगर हम बात करते हैं सबसे पहली ग्लैंड की, देखिए थोड़ा सा मैं आपको पिक्चर से कुछ क्लियर कर दूं। बॉडी में जो ग्लैंड्स हैं उनके बारे में थोड़ा सा पिक्चर से मैं आपको बता देता हूं। तो ये आपका ब्रेन, और ब्रेन में सबसे पहले होती है हाइपोथैलेमस। सबसे ऊपर एक ग्लैंड होती है जिसको आप बोलते हो हाइपोथैलेमस। उसके बाद में इसके नीचे जस्ट हम बात करते हैं तो आ जाती है आपकी pituitary, pituitary gland. Pituitary gland के बाद में हम बात कर रहे हैं नेक रीजन की। तो जैसे हम नेक रीजन तक पहुंचते हैं तो वहाँ पर देखते हो एक आपको बटरफ्लाई शेप की ग्लैंड मिलती है जिसको आपने बोल दिया थायराइड ग्लैंड। थायराइड ग्लैंड के बाद में हम आगे चलते हैं तो आ जाती है आपकी थाइमस, थाइमस ग्लैंड। थाइमस के बाद में हम आगे चलते हैं तो आपका आ जाता है हार्ट, आपका हार्ट आ जाता है। तो हार्ट भी आपका हार्मोन रिलीज करता है, A N P, B N P. उसके बाद में हम आगे चलते हैं तो आपकी किडनी, किडनी से और इसके ऊपर आपकी एड्रिनल ग्लैंड होती है, इसी के ऊपर आपकी एड्रिनल ग्लैंड होती है। तो यहाँ से भी आपके हार्मोन सिक्रेशन होते हैं।
ये इस तरह से आपके। उसके बाद में हम बात कर रहे हैं फीमेल के अंदर ओवरीज, मेल के अंदर टेस्टिस, तो वहाँ से भी हार्मोन का सिक्रेशन होता है और एडिपोज टिश्यू से भी कुछ हार्मोन का सिक्रेशन होता है। इस तरह से आपकी बॉडी में बहुत सारी जो ग्लैंड्स होती है वो पाई जाती हैं और सबसे सिक्रेशन होता है, सबसे अलग-अलग हार्मोन सिक्रेशन होता है, सबका अलग-अलग काम होता है। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं हाइपोथैलेमस की। तो हाइपोथैलेमस को मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड भी बोलते हैं, मास्टर ऑफ मास्टर यानी प्रिंसिपल। जो आपकी मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड इसलिए बोलते हैं क्योंकि आपकी पिट्यूटरी ग्लैंड होती है उसको मास्टर ग्लैंड बोलते हैं, और ये पिट्यूटरी ग्लैंड को भी कंट्रोल करके रखता है, यानी सबसे सुपीरियर जो सबको कंट्रोल करके रखता है वो है हाइपोथैलेमस, इसलिए इसको मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड बोलते हैं। इसके पार्ट्स की बात करें तो पार्ट ऑफ नर्वस सिस्टम, ये अगर हम बात करें कि ये ऑर्गन क्या है, ये क्या एंडोक्राइन ग्लैंड है या क्या है, तो ये आपका जो नर्वस सिस्टम है उसका ये पार्ट है, लेकिन एंडो, एज ए एंडोक्राइन भी काम करता है क्योंकि इससे कुछ हार्मोन भी निकलते हैं। तो इस तरह इसके अंदर दो तरह के हार्मोन रिलीज होते हैं। सबसे पहले तो दो तरह के कौन-कौन से हार्मोन रिलीज होते हैं हाइपोथैलेमस से, वो बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं रिलीजिंग हार्मोन। तो रिलीजिंग हार्मोन इसमें से छः हार्मोन निकलते हैं। कौन सा? जी एच आर एच, जो कि आपका एंटीरियर पिट्यूटरी से जी एच हार्मोन का रिलीज कराता है। ग्रोथ हार्मोन रिलीजिंग हार्मोन इसकी फुल फॉर्म होती है। फिर है आपका पी आर एच, जो कि prolactin releasing hormone anterior pituitary से आपका प्रोलैक्टिन रिलीज करवाता है और मेमोरी ग्लैंड से फिर बाद में मिल्क सिंथेसिस करवाता है। उसके बाद में है टी आर एच, जो टी आर एच है वो आपका थायराइड रिलीजिंग हार्मोन है, एंटीरियर पिट्यूटरी से जाएगा, टी एस एच रिलीज करवाएगा और टी एस एच आपका थायराइड के पास में जाएगा और क्या करेगा, थायराइड हार्मोन को इंक्रीज करेगा। फिर आता है आपका C R H, corticotropic releasing hormone, जो एंटीरियर पिट्यूटरी के पास में जाएगा और ए सी टी एच का रिलीज करवाएगा और A C T H adrenal cortex के पास में जाएगा और इंक्रीज स्टीरॉयड यानी आपके कॉर्टेक्स हार्मोन है उनको रिलीज करवाएगा। उसके बाद में है आपका G N R H gonadotropic releasing hormone, जो एंटीरियर पिट्यूटरी के पास में जाएगा और एफ एस और एल एच का सिक्रीशन बढ़ा देगा। वहीं फिर बाद में आता है आपका एम एस एस, जो कि स्किन के पास में जाता है मेलानोसाइट सेल से और मेलानिन का सिक्रेशन करवाता है, जो कि डार्कनिंग ऑफ स्किन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। वहीं ये हमने देखा कि एक रिलीजिंग हार्मोन निकाला तो दूसरा इनहिबिटरी हार्मोन भी निकालते हैं। तो इससे जो हाइपोथैलेमस है इससे दो तरह के इनहिबिटरी हार्मोन भी निकलते हैं। तो कौन कौन सा, एक तो है जी एच आई एच यानी ग्रोथ हार्मोन इनहिबिटरी हार्मोन, जिसको आप सोमेटोस्टेटिन भी बोलते हैं, जिसको आप सोमेटोस्टेटिन भी बोलते हैं। और दूसरा है एंटीरियर, जो ये जो सोमेटोस्टेटिन है ये एंटीरियर पिट्यूटरी के पास में जाएगा और जी एच हार्मोन को डिक्रीज कर देगा। फिर दूसरा जो हार्मोन है वो हमारा है पी आई एच, प्रोलैक्टिन इनहिबिटिंग हार्मोन। ये क्या करेगा, एज ए इसका दूसरा नाम डोपामाइन होता है, ये एंटीरियर पिट्यूटरी के पास में जाएगा और प्रोलैक्टिन को डिक्रीज कर देगा। अदर हार्मोन की बात करते हैं तो इसके कुछ और भी हार्मोन होते हैं हाइपोथैलेमस के, वो है एडीएच और ऑक्सीटोसिन। एडीएच क्या करता है, एडीएच कहाँ से बनता है, सबसे पहले तो एंटी डायरेटिक हार्मोन है एडीएच की फुल फॉर्म, और ये आपका सिंथेसाइज होता है supra optic nuclei of hypothalamus. Hypothalamus के पास में सुप्रा ऑप्टिक न्यूक्लियाई होती है, उससे ये हार्मोन सिंथेसाइज होता है। वहीं ऑक्सीटोसिन है, ये भी आपका हाइपोथैलेमस से सिंथेसाइज होता है। तो हाइपोथैलेमस में कहाँ होता है, तो उसमें पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियाई होती है, वहाँ से ये सिंथेसिस होता है। फिर नेक्स्ट चलते हैं फीडबैक मैकेनिज्म। फीडबैक मैकेनिज्म क्या होती है, तो ये दो तरह की होती है, एक तो नेगेटिव और दूसरी है पॉजिटिव। जो फीडबैक मैकेनिज्म है दो तरह की होती है, एक तो नेगेटिव एक पॉजिटिव। तो नेगेटिव क्या होती है, पॉजिटिव क्या होती है, उसके बारे में हम बात करते हैं। तो देखिए उसके लिए थोड़ी सी आप प्रोसेस समझ लीजिए। ये आपकी है हाइपोथैलेमस, मान लो ये, ये हाइपोथैलेमस से निकला टीआरएच, टीआरएच निकला, जब निकला जब आपके ब्रेन से या फिर बोल सकते हैं आपकी ब्लड के अंदर जब थायराइड हार्मोन की कमी हुई, जब आपके ब्लड में थायराइड हार्मोन की कमी हुई तब आपकी बॉडी से हार्मोन निकला टीआरएच। अब टीआरएच क्या करेगा, टीआरएच क्या करेगा, आपकी एंटीरियर पिट्यूटरी के पास में जाएगा, पिट्यूटरी ग्लैंड के पास में जाएगा टीआरएच, किसके पास में, पिट्यूटरी, वो भी कौन सी, एंटीरियर पिट्यूटरी, और उससे क्या रिलीज करवाएगा, उससे करवाएगा टीएसएच, उससे टीएसएच, ये पिट्यूटरी था उसके पास में आया टीएसएच रिलीज करवाया। अब टीएसएच क्या करेगा, अब टीएसएच आपका थायराइड ग्लैंड के पास में जाएगा, टीएसएच किसके पास में जाएगा, थायराइड ग्लैंड के पास में जाएगा और थायराइड ग्लैंड को स्टिमुलेट करेगा, और थायराइड ग्लैंड को स्टिमुलेट करेगा तो ये क्या बनाएगा अपने T three and T four. अब ब्लड के अंदर, अब हम ब्लड के अंदर की बात कर रहे हैं, ये आपका ब्लड है, ये ब्लड वेसल्स है। आपने देखा कि ब्लड के अंदर T three T four hormone यहाँ पर आए, ठीक है, जब आए तो आपके ब्लड के अंदर इसकी वैल्यू जितनी चाहिए थी उतनी नॉर्मल हो चुकी है। अब ये वापस मैसेज देगा नेगेटिव फीडबैक, ये जो मैसेज आएगा वो जाएगा आपकी हाइपोथैलेमस के, ये कौन सा जाएगा, नेगेटिव फीडबैक, ये जाएगा। ये नॉर्मल प्रोसेस थी, लेकिन जब हार्मोन आपके ब्लड के अंदर नॉर्मल लेवल पे आ गया तो नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म से जाएगा और ये टीआरएच को स्टॉप कर देगा, ये टीआरएच को स्टॉप कर देगा, टीआरएच स्टॉप हो जाएगा तो एंटीरियर पिट्यूटरी को स्टिमुलेशन नहीं पहुंचेगा और टीएसएच का स्टिमुलेशन नहीं होगा, और टीएसएच अगर थायराइड के पास में नहीं जाएगा तो टी थ्री टी फोर और नहीं बनेंगे। यही सेम लेवल, यही सेम कंडीशन होती है जब आपके ब्लड के अंदर जब आप ये हम बात करते हैं आपकी, मान लो ये ब्लड वेसल्स है, ब्लड वेसल्स के अंदर आपको T three and T four चाहिए थे, लेकिन ये वैल्यू इनकी नॉर्मल से कम है, यानी कम हो रखे हैं, तब क्या होगा? तो तब आपकी वही सेम ब्रेन के पास मैसेज आएगा। कौन सा, अब कौन सा मैसेज आएगा? अब जो मैसेज आएगा वो जाएगा पॉजिटिव फीडबैक। जब कम होती हैं तब जाएगा पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म। तो पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म जाएगा और हाइपोथैलेमस को बोलेगा भाई साहब टीआरएच को रिलीज करो। अब टीआरएच जब रिलीज होगा एंटीरियर पिट्यूटरी के पास में जाएगा और एंटीरियर पिट्यूटरी से टीएसएच हार्मोन निकलेगा और टीएसएच आपका थायराइड के पास में जाएगा, थायराइड से T three and T four hormone निकलेगा और ये ब्लड में जाएगा और नॉर्मल वैल्यू कर देगा। तो ये नेगेटिव और पॉजिटिव में ये फ़र्क होता है। जब हार्मोन कम होता है आपके ब्लड के अंदर तब पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म आती है, जब हार्मोन ज़्यादा हो जाता है आपके ब्लड के अंदर तो वहाँ पर नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म आती है। तो ये नेगेटिव और पॉजिटिव फीडबैक के बारे में था। अब हम आगे चलते हैं, आगे हम देखते हैं पिट्यूटरी ग्लैंड। अब हम नेक्स्ट ग्लैंड पढ़ रहे हैं पिट्यूटरी ग्लैंड। तो पिट्यूटरी ग्लैंड को मास्टर ग्लैंड भी बोलते हैं और ये हाइपोथैलेमस इसको कंट्रोल कर रही थी, हाइपोथैलेमस इसको कंट्रोल कर रही थी, इसलिए उसको मास्टर ऑफ मास्टर बोलते हैं, मास्टर ऑफ मास्टर, क्योंकि पिट्यूटरी ग्लैंड को हाइपोथैलेमस कंट्रोल करती है इसलिए उसको मास्टर ऑफ मास्टर बोलते हैं। तो चलो ठीक है, पिट्यूटरी ग्लैंड को मास्टर ग्लैंड बोलते हैं। और कहाँ होती है ये? हाइपोफाइसिस सेरेब्री में ये होती है। हाइपोफाइसिस सेरेब्री भी सॉरी इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं? हाइपोफाइसिस सेरेब्री भी इसको बोलते हैं। Anatomy की बात करें, ग्रोस Anatomy क्या मतलब, हम अपनी ग्रोस का यहाँ पे वर्ड जो ग्रोस वर्ड है उससे मतलब है अपनी आई से जो हम देख सकते हैं, जो अपनी आई से हम देख सकते हैं उसको आप ग्रोस Anatomy बोलते हो। तो सबसे पहले लोकेशन की कहाँ होती है, तो ये क्रेनियल कैविटी के अंदर होती है, सेला टर्सिका नाम की जगह होती है, वहाँ पर ये पाई जाती है। और हाइपोफिजियल फोसा होता है जो आपकी स्पिनोइड बोन के अंदर होता है, उस स्पिनोइड जो उस हाइपोफिजियल फोसा उसके अंदर ये पिट्यूटरी ग्लैंड सिचुएटेड रहती है। कलर की बात करें तो इसका ब्राउनिश पिंक इसका कलर होता है। साइज की बात करें तो इसकी वन सेंटीमीटर इसकी साइज होती है। वहीं अगर वेट की बात करें तो 500 सौ एम जी यानी आधे ग्राम की ये पूरी सी होती है। और शेप की बात करें तो मटर के दाने जितनी इसकी शेप रहती है। तो ये पिट्यूटरी के बारे में थोड़ा सा था जनरल। अब हम आगे चलते हैं, आगे देखते हैं पार्ट्स ऑफ पिट्यूटरी ग्लैंड। तो मेनली अगर पार्ट्स की बात करें तो पिट्यूटरी ग्लैंड के दो पार्ट होते हैं। पहला है एंटीरियर पिट्यूटरी जिसको आप एडिनो हाइपोफाइसिस बोलते हैं, और दूसरी है पोस्टीरियर पिट्यूटरी जिसको न्यूरो हाइपोफाइसिस बोलते हैं। एडिनो से मतलब है यहाँ पर ग्लैंड, एडिनो से मतलब है यहाँ पर ग्लैंड, यानी जो हार्मोन रिलीज होते हैं वो आपके एंटीरियर पिट्यूटरी से होते हैं, इसलिए इसका नाम एडिनो हाइपोफाइसिस है और सॉरी एडिनोफाइसिस है। और जो आपका पोस्टीरियर पिट्यूटरी है उसका नाम न्यूरो हाइपोफाइसिस है।
अब ये जो आपकी <clears throat> पिट्यूटरी ग्लैंड कुछ इस तरह की होती है, अगर मैं नॉर्मल स्ट्रक्चर बनाऊं, इन दोनों के बीच में जो आपकी ये एंटीरियर पिट्यूटरी, ये आपकी एंटीरियर पिट्यूटरी और ये आपकी पोस्टीरियर पिट्यूटरी। तो जो एंटीरियर पिट्यूटरी और पोस्टीरियर पिट्यूटरी है इनके बीच में एक लोब पाया जाता है। इस लोब को आप इंटरमीडिएट लोब बोलते हैं। ये आपको नॉन फंक्शनल पाया जाता है, ये ह्यूमन के अंदर नॉन फंक्शनल पाया जाता है, इसलिए हम इसको पढ़ते नहीं हैं। लेकिन इससे जो हार्मोन है एमएसएच निकलता है, एमएसएच हार्मोन इसी से निकलता है, लेकिन इस हार्मोन को हम इंटीरियर पिट्यूटरी में ही पढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, हिस्टोलॉजी, इंटरनल स्ट्रक्चर। अब हम पिट्यूटरी ग्लैंड की इंटरनल स्ट्रक्चर पढ़ने वाले हैं कि क्या इंटरनल स्ट्रक्चर होती है। तो इंटरनल स्ट्रक्चर की बात करें तो आपकी जो एंटीरियर पिट्यूटरी है उसमें दो तरह की सेल्स पाई जाती हैं। कौन-कौन सी पाई जाती हैं? सबसे पहली सेल है क्रोमोफोबिक सेल और दूसरी है क्रोमोफिलिक सेल। क्रोमोफोबिक सेल आपकी 50% पाई जाती है, नॉन सेक्रेटरी होती है, सिर्फ सपोर्टिंग क्या करती है, सिर्फ सपोर्टिंग का काम करती है। किसको? हार्मोन सिक्रेटिंग सेल को सपोर्टिंग का काम करेगी। वहीं जो क्रोमोफिल सेल होती हैं वो आपकी 50% होती है और सिक्रेटरी सेल होती है। इन सेल के अंदर आपकी दो तरह की और सेल पाई जाती है, एक होती है एसिडोफिलिक और दूसरी होती है बेसोफिलिक। जो एसिडोफिलिक है वो 35% होती है, जिसको आप अल्फा सेल भी बोलते हैं, और जो आपकी बेसोफिलिक सेल है वो आपकी 15% होती है, जिसको आप बीटा सेल्स भी बोलते हैं। जो एसिडोफिलिक सेल है उससे दो हार्मोन निकलते हैं, एक तो सोमेटोट्रोप सेल से आपका रिलीज होने वाला जीएच और मेमोट्रोप से रिलीज होने वाला प्रोलैक्टिन। उसी तरह से बेसोफिल सेल होती है, उससे भी आपकी जो अलग-अलग सेल पाई जाती है, तीन तरह की सेल पाई जाती है। सबसे पहले है कॉर्टिकोट्रोप्स जिससे आपका ACTH रिलीज होता है, और एक थायरोट्रोप जिससे आपका TSH रिलीज होता है, और गोनेडोट्रोप जिससे आपका FSH and LH release होता है। तो इस तरह से ये आपके अलग-अलग सेल से अलग-अलग हार्मोन रिलीज होते हैं। तो आपने देखा कि इंटीरियर पिट्यूटरी की आपने स्ट्रक्चर देखी है, ये जो आपने देखी वो इंटीरियर पिट्यूटरी की स्ट्रक्चर देखी है, जिसमें आपने दो तरह की सेल देखी, क्रोमोफोबिक सेल और क्रोमोफिलिक सेल। दोनों 50-50% है। जो क्रोमोफोबिक है वो कोई काम की नहीं होती, बस सपोर्ट का काम करती है। जो क्रोमोफिल सेल है वो इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि वो हार्मोन सिक्रेशन का काम करती है, और इससे हार्मोन जो सिक्रेशन होता है वो दो तरह की सेल पाई जाती हैं, एक एसिडोफिलिक सेल, एसिडोफिलिक सेल में दो तरह की और सेल पाई जाती हैं, एक तो सोमेटोट्रोप जिससे आपका जीएच रिलीज होता है, मेमोट्रोप से आपका प्रोलैक्टिन रिलीज होता है। वहीं आपकी जो बेसोफिलिक सेल के अंदर जो कॉर्टिकोट्रोप आती है उससे ACTH निकलता है, और थायरोट्रोप से आपका TSH निकलता है, गोनेडोट्रोप से आपका FSN LH निकलता है। फिर नेक्स्ट चलते हैं internal structure of posterior pituitary. अब आपने इंटीरियर पिट्यूटरी की स्ट्रक्चर देख ली, पोस्टीरियर पिट्यूटरी की देख रहे हैं, तो इसमें भी दो तरह की सेल पाई जाती हैं। पहली होती है अनमाइलिनेटेड न्यूरॉन्स और दूसरी है पिट्यूसाइट। जो अनमाइलिनेटेड न्यूरॉन है उनका क्या कर, क्या काम होता है, ये क्या करती है, ट्रांसपोर्ट करती है किसका, हार्मोन का, कहाँ से, हाइपोथैलेमस से पोस्टीरियर पिट्यूटरी। तो जो अनमाइलिनेटेड न्यूरॉन्स होते हैं वो क्या काम करते हैं, आपके हार्मोन का जो हाइपोथैलेमस से, जो हाइपोथैलेमस में जो हार्मोन बन रहा है उसको पोस्टीरियर पिट्यूटरी तक लाने का काम करते हैं, उसको पोस्टीरियर पिट्यूटरी तक लाने का काम करते हैं। कौन करते हैं? अनमाइलिनेटेड न्यूरॉन्स। वहीं एक दूसरी होती है पिट्यूसाइट्स, ये भी नॉन सिक्रेटिंग सेल होती हैं, ओनली सपोर्टिंग, ओनली सपोर्टिंग का काम करती हैं, ये कोई अलग से इनका काम नहीं होता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, connection between hypothalamus and pituitary. अब हम कनेक्शन देखते हैं कि हाइपोथैलेमस, जो आपकी ये हाइपोथैलेमस है उसमें और आपकी जो पिट्यूटरी ग्लैंड है उसमें क्या कनेक्शन होता है, वो हम बात कर लेते हैं। तो वो अब हम देखते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं connection between hypothalamus and anterior pituitary, यानी जो हाइपोथैलेमस है और ये एंटीरियर पिट्यूटरी है इनके बीच के कनेक्शन की बात कर रहे हैं कि क्या कनेक्शन होता है इसके बीच में। तो ये जो कनेक्ट, ये कैसे कनेक्ट रहते हैं? Connected by portal vessel system. जो आपका ब्लड सप्लाई होती है, ब्लड सप्लाई होती है, पोर्टल ब्लड वेसल्स हैं आपकी, उस वेसल से ही ये कनेक्टेड रहती हैं। तो अपना जो हाइपोथैलेमस से जो हार्मोन होता है इस वेसल्स के ब्लड में डाल देते हैं और ये blood posterior pituitary anterior pituitary से होता हुआ जाता है। तो इसको जो हार्मोन चाहिए होते हैं या हार्मोन जो भी इसके लिए आते हैं वो यहाँ से ये हार्मोन ले लेती है और अपना काम करना स्टार्ट करती है। ये क्या होता है? Start from hypothalamus and reach up to the anterior pituitary. ठीक है, यहाँ से ये पोर्टल वेसल से स्टार्ट हुई है और यहाँ तक रीच होती है। हाइपोथैलेमो हाइपोफिजियल पोर्टल वेसल सिस्टम इसको बोलते हैं। वहीं दूसरे हम बात करते हैं connection between hypothalamus and posterior pituitary. देखिए जो एंटीरियर पिट्यूटरी और हाइपोथैलेमस का कनेक्शन होता है वो आपका पोर्टल ब्लड वेसल से जुड़ा हुआ रहता है, यानी ब्लड की जो सप्लाई है, पोर्टल जो सप्लाई है वो आपकी हाइपोथैलेमस से होती हुई और पोस्टीरियर पिट्यूटरी के पास से जाती है, तो वहीं से इनका हार्मोन का एक्सचेंज हो जाता है। फिर हम बात कर रहे हैं पोस्टीरियर पिट्यूटरी और हाइपोथैलेमस की। तो ये जो आपका कनेक्शन है इसमें बात करें, ये अराउंड आपके दस हज़ार न्यूरॉन से जुड़ी हुई रहती है। जो हाइपोथैलेमस और पोस्टीरियर पिट्यूटरी है वो अराउंड दस हज़ार न्यूरॉन से जुड़ी हुई रहती है। The cell body of neuron present in the hypothalamus. इस तरह से हम बात करें, ये आपका मान लो हाइपोथैलेमस है, तो इसमें जो सेल बॉडी है वो ऐसे आपका हाइपोथैलेमस में रहता है और इसका जो एंड पार्ट है वो आपकी पोस्टीरियर पिट्यूटरी में रहता है। इस तरह से ये दस हज़ार न्यूरॉन्स पाए जाते हैं जो आपका कनेक्शन बनाते हैं। वहीं इसके अंदर जो हम बात करें, जो आपका ये आपका न्यूरॉन्स है, इसका जो एंड पार्ट है, एंड पार्ट है उसके अंदर आपके हार्मोन जो है वो स्टोर्ड रहते हैं। जो एंड पार्ट है उसके अंदर आपके हार्मोन स्टोर्ड रहेंगे। चलो नेक्स्ट चलते हैं, हार्मोन ऑफ पिट्यूटरी ग्लैंड। अब जो हम हार्मोन देख रहे हैं पिट्यूटरी ग्लैंड से कौन-कौन से हार्मोन निकलते हैं, ये आपकी पिट्यूटरी ग्लैंड है, इससे कौन-कौन से हार्मोन निकलते हैं, तो एंटीरियर पिट्यूटरी और पोस्टीरियर पिट्यूटरी, दोनों पिट्यूटरी होती हैं। तो दोनों से हम बात कर लेते हैं कि क्या कौन सा क्या हार्मोन निकलता है। तो सबसे पहले हम बात करें कि जो एंटीरियर पिट्यूटरी है उससे आपका कौन सा हार्मोन निकलता है? जीएच हार्मोन निकलता है। और ये क्या करवाता है? ग्रोथ करवाता है। ये आपकी बोन्स, बोन्स की क्या करवाएगा? ग्रोथ करवाएगा। और साथ में बोल सकते हैं कि ऑल ओवर बॉडी की ग्रोथ करवाएगा। वहीं प्रोलैक्टिन की बात करें, प्रोलैक्टिन भी आपका एंटीरियर पिट्यूटरी से निकलता है, तो ये क्या करवाता है? ये मिल्क फॉर्मेशन करवाता है, मिल्क सिंथेसिस का काम करता है, मिल्क सिंथेसिस का काम करता है। वहीं हम बात करते हैं टीएसएच, तो टीएसएच भी आपका एंटीरियर पिट्यूटरी से निकलता है। टीएसएच इसका क्या काम होता है? ये थायराइड के पास में जाएगा, थायराइड के पास में जाएगा और T three and T four का सिक्रेशन करवाएगा। वहीं हम आगे चलते हैं ए सी टी एच, तो ए सी टी एच भी आपका इंटीरियर पिट्यूटरी से निकलता है, ए सी टी एच आपका इंटीरियर पिट्यूटरी से निकलता है और एड्रिनल कॉर्टेक्स के पास में जाएगा, एड्रिनल कॉर्टेक्स पे पास में जाएगा और हार्मोन का रिलीज करवाता है। वहीं अगर एफ एस एच की बात करें, एफ एस एच की बात करें तो ये आपका ओवेरी या फिर सेक्स हार्मोन को रिलीज करवाता है। फिर बाद में एल एच की बात करें तो ये एल एच भी आपका हार्मोन यहाँ से निकल जाएगा जो कि ओवुलेशन का काम करेगा। और एफ एस एच का काम होता है मैच्योरेशन ऑफ ओवम, मेन काम यही होता है मैच्योरेशन ऑफ ओवम, इसका काम होता है। वहीं एल एच की बात करें तो ये क्या करेगा? Rupture of ovum, rupture of ovum. फिर आपका लास्ट है एम एस एच, लास्ट है आपका एम एस एच, जिससे आपके मेलेनोसाइट से मेलानिन हार्मोन निकलता है जो कि डार्कनिंग ऑफ स्किन कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। वहीं अगर पोस्टीरियर पिट्यूटरी की बात करें तो पोस्टीरियर पिट्यूटरी में दो हार्मोन होते हैं, एक होता है ए डी एच जिसको एंटी डाययूरेटिक हार्मोन बोलते हैं, और दूसरा होता है ऑक्सीटोसिन, दूसरा होता है ऑक्सीटोसिन जो कि बोल सकते हैं मिल्क इजेक्शन का मेन काम करवाता है, मिल्क इजेक्शन का काम करवाता है और साथ में डिलीवरी के टाइम भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो ये आपके एंटीरियर पिट्यूटरी और पोस्टीरियर पिट्यूटरी के आपने हार्मोन देखे। अब हम नेक्स्ट चलते हैं, अब हम आगे देखते हैं ग्रोथ हार्मोन। सबसे पहला हार्मोन है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं, वो है ग्रोथ हार्मोन। तो ग्रोथ हार्मोन की बात करें तो इसका क्या काम होता है? सबसे पहले कि ये ओवरऑल बॉडी की ग्रोथ करवाता है। उसके बाद में हम आगे बात कर रहे हैं कि इसका क्या काम होता है, तो मेटाबॉलिज्म पे क्या क्या काम होता है ग्रोथ हार्मोन का, उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। तो मेटाबॉलिज्म पे, मेटाबॉलिज्म पे जीएच का क्या क्या काम होता है उसके बारे में हम बात करें। तो सबसे पहले प्रोटीन मेटाबॉलिज्म में बात करें तो क्या करेगा, प्रोटीन के सिंथेसिस को ये क्या करेगा, बढ़ा देगा और टिश्यू की ग्रोथ करवाता है, जिससे क्या होगी, टिश्यू की ग्रोथ होगी। उसके बाद में हम फैट मेटाबॉलिज्म की बात करें तो इसमें क्या करता है, तो ये क्या करेगा, फैट के ब्रेकडाउन को बढ़ा देगा, जिससे फैटी एसिड का लेवल बढ़ेगा और आपकी एनर्जी के लिए यूटिलाइज हो सकती हैं।
अगर ज़्यादा इफेक्ट हुआ, जीएच ज़्यादा हुआ तो ज़्यादा फैट टूटेगी, जिसकी वजह से केटोजेनिक इफेक्ट भी देखने को मिल सकता है ये। लेकिन तभी होगा जब आपकी अब नॉर्मल कंडीशन में ज़्यादा फैट का ब्रेकडाउन होगा। फिर है कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म। कार्बोहाइड्रेट पे कैसे काम करता है जीएच हार्मोन? तो hormone increase the blood sugar level. देखिए सारी बॉडी के सारे जो हार्मोन हैं वो आपकी ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ाएंगे। जितनी बॉडी के जितने भी हार्मोन हैं वो आपके ब्लड ग्लूकोज लेवल को क्या करेंगे, बढ़ाएंगे। लेकिन एक ऐसा हार्मोन है, एक ऐसा हार्मोन है जो आपके ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम करता है, जिसका नाम है इंसुलिन, जिसका नाम है इंसुलिन। ध्यान रखना ये। तो जीएच क्या करेगा, ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ाएगा by decreasing peripheral utilization of glucose. ये आपको ध्यान रखना है। अब हम नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा इफेक्ट ऑन बोन। बोन पे क्या काम करता है GH, effect of, effect on bone of GH. तो ये क्या करेगा, ऑस्टियोसाइट और ऑस्टियोब्लास्ट जो सेल है उसकी एक्टिविटी को बढ़ा देगा, जिससे क्या होगा, लेंथ एंड स्ट्रेंथ क्या होगी, बढ़ेगी। देखिए सेल्स की बात करें, बोन्स के अंदर अगर हम सेल्स की बात करते हैं तो आपकी एक तो होती है ऑस्टियोक्लास्ट, एक होती है ऑस्टियोब्लास्ट और एक होती है ऑस्टियोसाइट्स। तो ये तीन तरह के सेल्स के बारे में आप जान लो क्या क्या होती हैं। तो ऑस्टियोक्लास्ट है यहाँ पर सी, जैसा कि आप दे रखे हैं क्लास सी फॉर कट, तो आपकी जो बोन को डिस्ट्रक्ट करने वाली सेल है, तो ये क्या है, बोन डिस्ट्रक्शन। तो क्या करेगी, बोन को तोड़ने का काम करेगी। जो ऑस्टियोक्लास्टिक सेल जब बढ़ेगी इसकी एक्टिविटी तो बोन का ब्रेकडाउन होगा, डिस्ट्रक्शन होगा। वहीं ऑस्टियोब्लास्ट है, बी यहाँ पर है ब्लास्ट, बी से आप याद रखते हैं बनाना, मतलब फॉर्मेशन करने वाली। तो ये क्या है, बोन फॉर्मिंग सेल। तो ये क्या करती है, आपकी बोन की, बोन की स्ट्रेंथ, और अगर इसमें इंक्रीज एक्टिविटी इंक्रीज हो जाएगी, बढ़ जाएगी इसकी एक्टिविटी, तो क्या होगी, आपकी बोन की जो बोन बनने की जो, अ, स्पीड है वो बढ़ जाएगी। और ऑस्टियोसाइट सेल है, ये क्या होती है आपकी मैच्योर बोन सेल, ये आपकी मैच्योर बोन सेल है। जब जब ये बढ़ेगी आपकी बोन की स्ट्रेंथ बढ़ेगी, लेंथ बढ़ेगी। तो आपने बोला कि ऑस्टियोब्लास्ट और ऑस्टियोसाइट दोनों की एक्टिविटी ये बढ़ा देती है, दोनों की एक्टिविटी बढ़ा देगी तो आप क्या होगा, एज ए रिजल्ट क्या देखने को मिलेगा, बोन की स्ट्रेंथ एंड लेंथ में हमें क्या देखने को मिलेगा, इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा, यानी आपकी जो बोन की लेंथ और स्ट्रेंथ है वो दोनों बढ़ेगी। फिर हम बात करते हैं इफेक्ट ऑन ऑर्गन। तो ऑर्गन पे क्या काम करता है, तो ये क्या करता है, जो आपके इंटरनल ऑर्गन होते हैं उन सब की साइज को इंक्रीज करेगा, ग्रोथ को बढ़ाएगा। इंटरनल ऑर्गन के ग्रोथ को क्या करेगा, जीएच बढ़ाएगा।
जो डी जी एच है वो कुछ ऑर्गन पे काम नहीं करता, जैसे brain, genital organ, hairs and nails, यहाँ पर जी एच हार्मोन का कोई रोल नहीं होता है। और जी एच का प्रोडक्शन है वो सबसे ज़्यादा होता है इनिशियल स्टेज ऑफ स्लीपिंग, जब हम सो रहे होते हैं तो जब हमें नींद आ रही होती है शुरुआत में, उस टाइम ग्रोथ हार्मोन का रिलीज सबसे ज़्यादा होता है। नेक्स्ट चलते हैं disorder of G H. G H की वजह से हमें क्या क्या Disorder देखने को मिल सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि दो तरह के हमें Disorder देखने को मिल सकते हैं, एक तो हाइपर सिक्रेशन और दूसरा हाइपोसिक्रेशन। हाइपर सिक्रेशन यानी आपके जी एच हार्मोन है वो ज़्यादा सिक्रेट हो रहा है, और हाइपोसिक्रेशन यानी जी एच हार्मोन का सिक्रेशन कम हो रहा है। तो ज़्यादा होता है ऐसी कंडीशन में क्या होता है, देखिए ईटियोलॉजी क्या कारण हो सकता है ज़्यादा सिक्रेशन होने के, तो एडिनोमा ऑफ पिट्यूटरी, यानी आपकी जो पिट्यूटरी ग्लैंड है उसके अंदर आपका एडिनोमा हो जाए, ट्यूमर हो जाए, तो ऐसी कंडीशन में आप क्या होगा, जो हाइपर सिक्रेशन ऑफ जी एच देखने को मिलता है। Two types of disease के नक्कर, पहली है गिगांटिज्म, दूसरी है एक्रोमेगाली। देखिए अगर हाइपर सिक्रेशन होता है तो उसकी वजह से दो तरह की बीमारी हमें देखने को मिलती है, दो तरह की डिजीज हमें देखने को मिलती है। कौन कौन सी है उसके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले है गिगांटिज्म। जो गिगांटिज्म है वो क्या होती है, excess production of GH in children, यानी अगर बच्चों के अंदर जीएच हार्मोन बढ़ जाए, जीएच हार्मोन की सिक्रेशन बढ़ जाए तो उनमें जो डिजीज होती है उसको आप बोलते हो गिगांटिज्म। इसमें क्या देखने को मिलेगा, जब बच्चा बड़ा होगा तो उसकी लेंथ आपको सात से आठ फीट तक देखने को मिलेगी और हाइपरग्लाइसेमिया देखने को मिलेगा, क्योंकि जीएच हार्मोन <clears throat> क्या कर रहा है, मेटाबॉलिज्म कर रहा है कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन का, तो यहाँ पर ग्लूकोज का लेवल है वो बढ़ा देगा। और क्या होगा, ग्लाइकोसूरिया, अगर ग्लूको हाइपरग्लाइसेमिया कंटिन्यूस रहा तो ग्लाइकोसूरिया देखने को मिलेगा। Headache due to adenoma, adenoma हो रहा है पिट्यूटरी में तो आपको हेडेक देखने को मिलेगा और विजुअल डिस्टर्बेंस देखने को मिलेगा। ये क्यों देखने को मिलेगा, जो ऑप्टिक सियाज में है उसमें कंप्रेशन की वजह से देखने को मिलेगा, क्योंकि ट्यूमर हो रही है वो कंप्रेस करेगी तो उसकी वजह से विजुअल डिस्टर्बेंस होगा। और ऑर्गेनोमेगाली, क्योंकि आपने बोला कि जीएच हार्मोन है वो क्या करता है, आपके इंटरनल ऑर्गन की ग्रोथ को बढ़ाता है, तो यहाँ पर ज़्यादा ग्रोथ बढ़ जाएगी तो उसकी वजह से ऑर्गेनोमेगाली देखने को मिलता है। और क्या चांसेज ऑफ डीएम, अगर हाइपरग्लाइसेमिया ज़्यादा लंबे टाइम तक रहा तो आप उसको बोल सकते हो कि उसको डीएम भी हो सकता है। अब हम आगे बात करते हैं दूसरी डिजीज हमारी एक्रोमेगाली। ये हम हाइपर सिक्रेशन में पढ़ रहे हैं, तो इसमें क्या होता है, जो जीएच हार्मोन है वो एडल्ट के अंदर बढ़ जाता है। अगर एडल्ट के अंदर जीएच हार्मोन बढ़ जाए तो आप उसको एक्रोमेगाली बोलते हो, बच्चों के अंदर बढ़ जाए तो उसको आप गिगांटिज्म बोल देते हो। ठीक है, ये दोनों चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद में असेसमेंट फाइंडिंग क्या देखने को मिलता है हमें, तो length does not increase because the epiphyseal end of bone become fuse. यहाँ पर देखिए जो आपने देखा गिगांटिज्म में बच्चे की जो हाइट थी वो सात से आठ फीट तक हमें देखने को मिलती है, तो यहाँ पर भी बढ़ सकती है, लेकिन ऐसा नहीं होता है क्योंकि आपको पता है एटीन ईयर या फिर बोल सकते हैं एडल्ट एज में क्या होता है, जो आपकी बोन होती है, लॉन्ग बोन की अगर हम एग्जांपल लेके बात करें तो मान लो ये आपकी लॉन्ग बोन है और बोन के पास में ये आपकी एपीफाइजल एंड के पास में एक ग्रोथ प्लेट होती है, एक ग्रोथ प्लेट होती है। तो ये ग्रोथ प्लेट है वो फ्यूज़ हो जाती है, वो आपकी फ्यूज़ हो जाती है, जिसकी वजह से बोन में ग्रोथ नहीं हो पाती है, इसकी वजह से लेंथ में कोई इंक्रीमेंट नहीं देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर आप देखोगे एक्सट्रीमिटी अपीयर एनलार्ज, जो एक्सट्रीमिटी है वो थोड़ी आपको लंबी दिखेगी। हाइपरग्लाइसेमिया देखने को मिलेगा, ग्लाइकोसूरिया देखने को मिलेगा, हेडेक देखने को मिलेगा, वही प्रीवियस रीजन है जो हमने देखा, विजुअल डिस्टर्बेंस ट्यूमर की वजह से डीएम हो सकता है, ऑर्गेनोमेगाली देखने को मिलेगा, गोरिल्ला फेस अपीयरेंस, यहाँ पर गोरिल्ला फेस अपीयरेंस भी आपको देखने को मिलता है, जिसमें क्या होता है, गोरिल्ला फेस अपीयरेंस में क्या होता है, prominent supra orbital ridge, broad nose, thick hips, wrinkle on forehead, prognathism, thick and protrusive mandible, इस तरह से आपको ये चेंजेस भी देखने को मिलते हैं। ये आपका अगर अडल्ट में जीएच हार्मोन बढ़ रहा है तो उसकी वजह से, देखिए ये सारे जो हैं आप देख सकते हो, ग्रेट खली को आपने देखा है, ग्रेट खली में ये सब चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी। फिर हम नेक्स्ट बात करते हैं मैनेजमेंट। क्या मैनेजमेंट कर सकते हैं जब हाइपर सिक्रेशन हो जाता है तो क्या मैनेजमेंट कर सकते हैं। देखिए हाइपर सिक्रेशन हो रहा है लेकिन उसका कारण क्या है आपको पता हो तो इसमें हम बात करते हैं, इसका जो मेन कारण है वो है आपका एडिनोमा। जो सिक्रेशन है बढ़ने का कारण है एडिनोमा, तो एडिनोमा को हमें हटाना पड़ेगा। तो surgical मैनेजमेंट होता है इसका, वो है आपका हाइपोफाइजेक्टोमी, वो है आपका हाइपोफाइजेक्टोमी, यानी आपकी पिट्यूटरी ग्लैंड है उसको आप निकाल दोगे। तो इसको हम दो तरीके से कर सकते हैं, या तो क्रेनियोटोमी करके कर सकते हैं या फिर ट्रांसस्फेनोइडल हाइपोफिजेक्टोमी और ट्रांसनेजल। या तो हम क्रेनियोटोमी करेंगे, यानी जो आपका क्रेनियम है उसको कट करके, उसको कट करके निकालेंगे, या फिर थ्रू नेज़ल, या फिर थ्रू नेज़ल, ये नेज़ल के अंदर से हम पिट्यूटरी तक पहुंचेंगे और पिट्यूटरी को निकाल देंगे। ये दो का, दो चीज़ें हो सकती हैं। जब भी आप हाइपोफाइजेक्टोमी कर देते हैं तो आपको पेशेंट को लाइफ टाइम एचआरटी देनी पड़ेगी, यानी hormone replacement therapy, hormone replacement therapy आपको देनी पड़ेगी अगर आपने हाइपोफाइजेक्टोमी कर दिया तो। अब है hyposecretion of GH. Hyposecretion of GH में क्या होता है, तो इसमें सबसे पहले ईटियोलॉजी की बात करें तो ट्रोमा, सप्रेसिंग ट्यूमर और हाइपोफिजेक्टोमी, ये कारण से आपका हाइपोसिक्रेशन देखने को मिल सकता है। और इसकी वजह से आपको दो तरह की डिजीज़ हमें देखने को मिल सकती हैं। पहली है ड्वार्फिज्म। ड्वार्फिज्म का दूसरा नाम होता है लोरेन लेवी सिंड्रोम। इसमें क्या होता है, जीएच हार्मोन डिक्रीज हो जाता है। किसके अंदर? बच्चों के अंदर। जो ड्वार्फिज्म है उसमें क्या होता है, बच्चों के अंदर आपका ग्रोथ हार्मोन वो डिक्रीज हो जाता है। तो इसमें क्या असेसमेंट देखने को मिलेगा, तो लेंथ है बच्चे की वो दो से तीन फीट ही रहने वाली है यहाँ पर, यानी बच्चे की लेंथ में इंक्रीमेंट नहीं होता है, दो से तीन फीट तक ही आपको देखने को मिलेगी। और जो लेंथ है, ग्रोथ है, वो आपको सिमेट्रिकल ग्रोथ रिटार्डेशन देखने को मिलता है। देखिए एक होता है सिमेट्रिकल, एक एसिमेट्रिकल। सिमेट्रिकल मतलब जो सारे ऑर्गन है उनकी growth same time same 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 retard, ऐसा नहीं कि एक हाथ लंबा एक हाथ बड़ा, ऐसा कुछ नहीं है। जो हाथ जितना हाथ की जो नॉर्मल जो बढ़नी चाहिए ग्रोथ वो ही रहती है, मतलब ग्रोथ हो नहीं पाती है, ग्रोथ रुक जाती है। तो ऐसा नहीं एक हाथ की बढ़ गई दूसरे की नहीं, ऐसा नहीं दोनों के बराबर ग्रोथ ही रहेगी। तो ये सिमेट्रिकल ग्रोथ रिटार्डेशन आपको देखने को मिलेगा। इसके अंदर आईक्यू लेवल है उसका जो जो इस तरह से जो जीएच ड्वार्फिज्म का पेशेंट होता है उसमें जो आईक्यू लेवल है वो नॉर्मल रहेगा, क्योंकि आपने बोला जीएच हार्मोन का ब्रेन के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं होता है, इसलिए यहाँ पर कोई ज़्यादा हमें आईक्यू लेवल में कोई फ़र्क नहीं देखने को मिलेगा। It is known as midgets, यानी ये क्या मिडगेट्स का मतलब है बोना, इनको बोने के नाम से जाना जाता है और सर्कस प्लेयर भी इनको बोलते हैं। एक होता है एक्रोमाइक्रिया। एक्रोमाइक्रिया में क्या होता है, जीएच में अगर आपका जीएच अडल्ट में अगर आपका जीएच हार्मोन है वो डिक्रीज हो जाए तो उसको आप एक्रोमाइक्रिया बोलते हैं। इसमें क्या होगा, in this overall length of body does not affect. अब यहाँ पर क्या हो गया, एडल्ट के अंदर कम हुआ तो एडल्ट में जो ग्रोथ होनी थी वो हो गई है, तो इसमें ग्रोथ में तो कोई कमी नहीं आने वाली है। लेकिन आपने बोला कि जो बोन है वो वीक हो जाएंगी, क्योंकि ये क्या करता है, जीएच हार्मोन क्या करेगा आपकी osteoblast, osteoblast and osteocyte cell है, ओस्टियोसाइट सेल है, उनकी एक्टिविटी को इंक्रीज कर रहा था, इंक्रीज कर रहा था, जिससे आपकी बोन की स्ट्रेंथ बढ़ रही थी, लेंथ बढ़ रही थी। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, जीएच हार्मोन की कमी है तो इनकी एक्टिविटी बढ़ेगी नहीं, यानी कम होगी, तो ऐसी कंडीशन में आपको बोन वीक देखने को मिलेगी। और हम इसका मैनेजमेंट क्या कर सकते हैं, तो इसके लिए हम एचआरटी दे सकते हैं, हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी दे सकते हैं। ये हम यहाँ ग्रोथ हार्मोन अपना कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं, नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट पार्ट में हम बात करेंगे प्रोलैक्टिन हार्मोन के बारे में। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। कैसा लगा वीडियो आप बता सकते हैं, ताकि हम नेक्स्ट पार्ट जल्दी से जल्दी आपके लिए लेके आए।